हेलो my friends, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और ये देखिए कितने खूबसूरत हैं हमारे adenium के फ्लावर। और ये नर्सरी से मैंने अपने पिछले वीडियो में दिखाया था कि मैंने लिया है। तो इसको कैसे करते हैं नर्सरी से लाए हुए adenium प्लांट की रिपोर्टिंग, उसकी सॉइल मिक्स, सारा कुछ आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो देखिए नर्सरी वाले तो कोकोपीट में भी लगा के अपने adenium प्लांट को बहुत अच्छे से रख लेते हैं। ऐसा नहीं है कि कोकोपीट में फ्लावर जो adenium के वो नहीं चलते हैं, बस उनका पानी का ध्यान रखना पड़ता है। पर वो हम गार्डनर्स नहीं कर सकते क्योंकि हम एक साथ कई सारे प्लांट्स लगाते हैं। तो इसलिए हमको इनको इनके मुताबिक अगर हम देंगे सॉइल मिक्स तो काफ़ी अच्छा रहेगा। सबसे पहले हम इनको repot करने के लिए इनको पॉट से अलग करेंगे। कोकोपीट में समर में तो अच्छे से प्लांट चल जाते हैं, पर रेनी सीज़न में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और विंटर में पानी को ये होल्ड करते हैं, जिसकी वजह से रूट रॉट होता है और आपका अच्छे से अच्छा adenium प्लांट डिस्ट्रॉय हो सकता है। तो इससे बचने के लिए हम इसको बेस्ट सॉइल देंगे। सबसे पहले हम जितनी भी अपनी कोकोपीट लगे हुए हैं इसमें अच्छे से झाड़ लेंगे, एकदम अच्छे से क्लीन कर लीजिए। आप चाहें तो इसको वॉश भी कर सकते हैं। और कभी-कभी वीडियो दे ना पाने का कारण तो कंस्ट्रक्शन है ही है, साथ में मेरा गला भी है क्योंकि मुझे डस्ट एलर्जी बार-बार हो जा रही है, जिसकी वजह से एक दो कमेंट भी मुझे आए थे कि मैम आपकी वॉइस को क्या हुआ। तो उसका रीज़न भी यही है कि मेरी वॉइस ख़राब हो जा रही है डस्ट एलर्जी की वजह से, क्योंकि मुझे डस्ट एलर्जी है। तो चलिए वो तो बात अलग होगी। इस तरीके से ये देखिए हमने डस्ट अपने कोकोपीट के सारे पार्टिकल्स को निकाल दिया है। इसी तरीके से हम अपना दूसरा वाला भी निकालेंगे। तो ये जितने फाइब्रस रूट्स हैं हम इनको कट करेंगे। अभी मैं आगे आपको दिखाती हूँ कि कैसे कट करना है, जिससे ये अच्छे से इनका कॉडेक्स और मोटा, जितना फाइबर रूट्स कट करते हैं ना, कॉडेक्स काफ़ी अच्छा मोटा थिक बनता है इनका। तो देखिए इस तरीके से हमने दूसरे को भी repot कर दिया। और आपको छू छू के देखना होता है, मतलब एक एक रूट्स को देखिए, कहीं ऐसा ना हो कि रूट्स अंदर से डैमेज हो, क्योंकि मैंने एक दो बार अपने नर्सरी से लाए हुए प्लांट में भी देखा है, क्योंकि वो कोकोपीट में अधिकतर लगाते हैं तो नीचे से पूरा खोखला हुआ होता है। तो ये भी काफ़ी अच्छा होता है, जब आप repot कर रहे होते हैं तो आप देख लेते हैं कि आपका प्लांट डैमेज तो नहीं है। और फाइबर रूट्स कट करने के लिए आप इस तरीके का ब्लेड ले सकते हैं। सैनिटाइज़ कर लीजिए, आग पे रख लीजिए या फिर स्प्रिट से उसको क्लीन कर लीजिए। इस तरीके से आप फाइब्रस रूट्स जितनी भी पतली पतली हैं उनको हटा सकते हैं। इस तरीके से आप हटा लीजिए उनको। और इन सभी को आप हटा लेने के बाद में इनमें फंजीसाइड लगा के रख दीजिए। अब एक चीज़ जानने वाली है, अगर आपने जो जगह जहाँ से काटा है उनको सॉइल से ऊपर रखना है तो तो आप इनको तुरंत repot कर सकते हैं। अगर जो आपने कट एरिया किया है उसको सॉइल में दबाना चाहते हैं तो आपको एक दो दिन के लिए इनको ड्राई करना होगा। तो देखिए मैं जो है ना ये एरिया ऊपर रखने वाली हूँ सॉइल के, तो तुरंत repot हो जाएगा।
और अगर आप ये कट एरिया को मट्टी में दबाना चाहते हैं तो फिर आपको एक दो दिन के लिए इनको ड्राई करना होगा, तभी आप इनको रिपोर्ट करिए, नहीं तो पानी के कांटेक्ट में आने पे यहाँ से फंगस अंदर जाएगा और आपका ये रॉट हो जाएगा। तो चलिए अब आगे देखते हैं कि क्या करना है हमें। ये देखिए इतना जितना ये मट्टी में था उसे थोड़ा सा एक इंच हम ऊपर उठा के रखेंगे। ये वाइट पार्ट देख रहे हैं, इतना ये मट्टी में था, तो अब हम इसको थोड़ा सा ऊपर उठा के रखेंगे। तो चलिए आगे चलते हैं। और मुझे वॉइस ओवर करना बिल्कुल भी नहीं पसंद आता है, लेकिन कंस्ट्रक्शन के काम की वजह से दिन भर आवाज़ होने की वजह से आपको मैं वॉइस ओवर करके दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए इतना ये सॉइल में मैं रखने वाली हूँ और हिस्सा ऊपर रहेगा। जितना धीरे धीरे हर मंथ हर साल आप ऊपर करते जाएंगे उतना ही खूबसूरत इसका कॉडेक्स बने। तो अब चलिए देखते हैं कि हम कैसे अपनी सॉइल मिक्स क्या तैयार करेंगे अपने adenium प्लांट की। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे लिए हुए जो ब्रिक्स होते हैं ना छोटे छोटे से, वो बजरी जिसको कहते हैं, वो बालू और वो, वो जले हुए हमारे राइस हस्क हैं और राइस हस्क प्लेन वाले, थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट और इसका सारा मिक्स बनाया हुआ है। इसका डिटेल वीडियो मेरे चैनल पे है, आप जाकर देख सकते हैं कि मैंने कैसे अपने सारे adenium को सॉइललेस मीडिया में आ, लगाया है। ये सारा सॉइललेस, इसमें कोई भी सॉइल हमने नहीं यूज़ की है। इस तरीके से रख कर देखेंगे जो कट पोर्शन है क्या वो अभी सॉइल के अंदर जा रहा है या नहीं। तो थोड़ी सी हमने और सॉइल डाली और देखिए इस तरीके से प्लेस किया और साइड से हम आ, अपने सॉइल को भर के इसको फिल कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से लगा कर देखेंगे हम। तो सॉइल हमने लगा ली। अब होगा क्या, अगर आपने इसको ऐसे ही रखा तो आंधी तूफान या हल्की से झोंके के साथ में भी आपका प्लांट इस तरीके से हिलेगा, उसकी रूट्स जो है बहुत अच्छे से डेवलप नहीं हो पाएंगी। इसका बेस्ट सोल्यूशन जो मैं करती हूँ, इस तरीके के जो बड़े पत्थर होते हैं ना, गमलों में रख दीजिए, प्लांट को सपोर्ट मिल जाएगा और धीरे धीरे जब रूट सॉइल में फैल जाएगी ना, तब इनको ज़रूरत नहीं होगी, तब आप इनके इस पत्थर को निकाल सकते हैं। अब हम यहाँ पर डालेंगे फंजीसाइड मिला हुआ पानी और थोड़ा सा फंजीसाइड लेंगे और पानी में डाल के हम इसमें डालेंगे। तीन दिन शेड में रखेंगे, उसके बाद धीरे धीरे से आप इनको सन के कांटेक्ट में रख सकते हैं। धीरे धीरे से रखेंगे, जैसे कि पहले दो तीन घंटे की धूप, उसके बाद में एक हफ्ते बाद तो आप इनको फुल सन में रख सकते हैं। अब चाहे तो आप इनके जो ऊपर में फ्लावर्स लगे हैं इनको हटा दीजिए और या लगा रहने दीजिए, पर मैं अभी नहीं हटा रही हूँ। मैं मॉर्निंग में इनके फ्लावर्स को लेके भगवान को अर्पित कर दूँगी, जिससे कि इनका भी जीवन सफल हो जाएगा और इनको स्ट्रेस कम रहेगा अगर आप फ्लावर्स को हटा देते हैं। चाहे तो कुछ लीव्स को भी आप कट करके हटा सकते हैं, पर फ्लावर हटा देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो बस इसी तरीके से आपको इनकी केयर करनी है, रिपोर्टिंग करनी है। तो होप है फ्रेंड्स अब आपको सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे कि क्या नर्सरी से लाए हुए प्लांट को हम उसी कंटेनर में, उसी सॉइल में रहने देते हैं या नहीं। तो पूरे डाउट्स क्लियर है। इस तरीके से सॉइल मिक्स बनाइए, अपने प्लांट को रिपोर्ट करिए। Okay my friends, bye bye.